अब गाइस यार पिछले वीडियो के अंदर हम लोगों ने भाई Real Cricket Swipe के बारे में बात करा था, उसके कुछ यूनिक फीचर्स और गेम प्ले के ऊपर ही हमारा पूरा फोकस था भाई। और यार जैसे कि उस वीडियो पर मैंने तुम सबसे बोला था कि, कि हम लोग एक और सेपरेट वीडियो ऐसा भी बनाएंगे जहां पर हम लोग भाई दोनों गेम्स के बीच में जो डिफरेंसेस है उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे भाई। तो वो वीडियो गाइस यार आ चुका है। आज के वीडियो के अंदर ही हम लोग Real Cricket 24 और भाई Real Cricket Swipe के अंदर जो जो भी डिफरेंसेस है उसके बारे में भाई डिटेल में बात करेंगे। तो आज का जो वीडियो है वो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है गाइस। तो वीडियो को भाई फटाफट से अभी से ही लाइक कर दो। लाइक एम रखते हैं भाई 500 लाइक्स का, तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके रखना। और अगर पहली बार मेरा मुखड़ा देख रहे हो, मुझे देख रहे हो, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी करके रखना, क्योंकि आपको इधर ऐसे ही बढ़िया बढ़िया कंटेंट देखने को भाई मिलता रहता है। और हाँ यार भाई ध्यान रखना, ये सिर्फ डिफरेंसेस है, कंपेरिजन नहीं है। जब हम लोग कंपेयर करते हैं तो डिटेल में दोनों को कंपेयर करते हैं और कौन सा बेस्ट है वो पता लगाते हैं। बट आज हम लोग सिर्फ के सिर्फ भाई डिफरेंसेस के बारे में पता लगाने वाले हैं। मतलब कि यार ऊपर ऊपर से देखने से दोनों ही गेम्स जो है वो काफी ज्यादा सिमिलर नजर आता है, जबकि वो दोनों सिमिलर है नहीं। मतलब कि काफी सारे डिफरेंसेस है। जब आप आज का वीडियो देखोगे तो आपको पता लगेगा। तो काफी सारे डिफरेंसेस है, तो उसके बारे में ही आज के वीडियो पर हम लोग बात करेंगे। तो फिर चलो दोस्तों बिना किसी वक्त गवाए आज के इस वीडियो को भाई शुरू कर डालते हैं। तो गाइस सबसे पहला जो डिफरेंसेस है इन दोनों गेम्स के अंदर वो है भाई मल्टीप्लेयर का, जहां Real Cricket 24 के अंदर आपको भाई one we one, two we two, मतलब कि कई तरीके के आपको मल्टीप्लेयर मोड वगैरह देखने को मिल जाते हैं, जिसको यूज करके आप अपने दोस्तों के साथ भाई आसानी से भाई मल्टीप्लेयर मोड पर रियल क्रिकेट को खेल सकते हो। भाई Real Cricket Swipe के अंदर अभी वो चीज फिलहाल पॉसिबल नहीं है, तो ये एक पहला डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है। अब सेकंड जो डिफरेंशिंग फैक्टर इसके अंदर देखने को मिलता है वो है भाई नंबर ऑफ बैटिंग शॉट्स, जहां भाई Real Cricket 24 के अंदर आपको मोर देन 500 बैटिंग शॉट्स देखने को मिलता है। वही Real Cricket Swipe में पता है उससे भी 150 ज्यादा, मतलब कि 650 बैटिंग शॉट्स आपको देखने को मिलता है। तो ये भी एक डिफरेंस है भाई। अब यार बेटर की बात हो ही रहा है तो लाइसेंस के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो दोनों ही गेम्स के अंदर ना आपको भाई 250 से भी ज्यादा लाइसेंस्ड प्लेयर्स देखने को मिल जाते हैं। बट ये तो सिमिलरिटी हो गया। फिर हम लोग तो डिफरेंस के बारे में बात कर रहे थे, तो जी हाँ दोस्तों हम लोग डिफरेंस के बारे में ही बात कर रहे थे, क्योंकि इधर भाई मैं लाइसेंस्ड प्लेयर्स नहीं बल्कि लाइसेंस्ड टीम्स के बारे में बात कर रहा हूं। अब देखा जाए तो Real Cricket 24 के अंदर आपको भाई तीन ऑफिशियल लाइसेंस्ड आईपीएल टीम्स देखने को मिलता है। वही Real Cricket Swipe के अंदर आपको एक भी ऑफिशियल लाइसेंस्ड टीम्स देखने को नहीं मिलता है। तो ये एक डिफरेंसिंग फैक्टर है भाई। अब यार नेक्स्ट जो डिफरेंस है वो है यार RC24 के अंदर आपको मॉड फीचर देखने को मिलता है। मतलब कि कोई भी मॉडर चाहे तो वो कोई भी जर्सी, कोई भी फेस पैक उसको बना करके अपलोड कर सकता है, और आप चाहें तो कम्युनिटी से उसको डाउनलोड करके अपने गेम के अंदर भाई ऐड कर पाते हो। जबकि Real Cricket Swipe के अंदर ऐसा अभी कुछ भी फीचर नहीं है। मतलब कि आपको बाय डिफॉल्ट जो भी सारे जर्सी फेस पैक है उन्हीं से ही अपना काम चलाना होता है। तो ये भी एक डिफरेंसेस है भाई। अब अगला जो डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है वो है भाई शॉर्ट मैप का। आपने देखा होगा कि Real Cricket 24 के अंदर हमें शॉर्ट मैप का फीचर देखने को मिल जाता है, जबकि Real Cricket Swipe के अंदर हमें ऐसा कुछ भी फीचर देखने को नहीं मिलता है। तो ये भी एक डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है भाई। और भाई सिर्फ यही नहीं, जहां आप क्विक प्ले के अंदर RC24 के अंदर की बात कर रहा हूं तो आप सिर्फ के सिर्फ इंटरनेशनल नहीं बल्कि आईपीएल का जो वो जो तीन लाइसेंस्ड टीम्स है ना, तो उनको लेकर के भी खिला सकते हो। दोनों के बीच में भाई मारपीट भी लगा सकते हो।
भाई Real Cricket Swipe के अंदर वैसा कुछ भी नहीं होता है। आप भाई आईपीएल टीम्स को एक भी यूज करके खेल नहीं पाते हो, आपको सिर्फ के सिर्फ भाई इंटरनेशनल टीम्स को लेकर के ही खेलना होता है। तो ये भी एक डिफरेंशिएटिंग फैक्टर था। क्यों सोचा नहीं था ना इतने सारे डिफरेंसेस होंगे, अभी तो खत्म भी नहीं हुआ है, अभी आगे आगे देखो और भी बहुत सारे हैं। अब जैसे कि आप स्कोर बोर्ड का देख लो, Real Cricket 24 के अंदर हमें कुछ इस तरीके के स्कोर बोर्ड देखने को मिलता है, जबकि Real Cricket Swipe के अंदर हम कुछ ऐसे भाई डायनामिक स्कोर बोर्ड देखने को मिलता है, ओवरले देखने को मिलता है, जो कि यार गेमिंग एक्सपीरियंस को थोड़ा सा नेक्स्ट लेवल तो जरूर से लेके जाता है, क्योंकि डायनामिक स्कोरबोर्ड ओवरले भाई बहुत ही ज्यादा की एलिमेंट होता है गेम प्ले का। तो काफी बढ़िया हमें देखने को मिलता है Real Cricket Swipe के अंदर, जबकि Real Cricket 24 के अंदर उतना अच्छा स्कोरबोर्ड हमें देखने को नहीं मिलता है। अब यार फीचर्स तो बहुत ज्यादा हो गया, अब थोड़ा बात कर लेते हैं भाई गेम प्ले के फीचर्स के ऊपर, मतलब कि गेम प्ले के ऊपर, और अकॉर्डिंग टू गेम प्ले कौन सा गेम अच्छा है कौन सा गेम बुरा है, आप इन डिफरेंसेस से जज कर सकते हो। तो गेम प्ले के बारे में बात करें तो पहला जो डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है, तो मतलब कि सबसे यूनिक फीचर भी आप बोल सकते हो, तो वो है भाई एआई बेस्ड कस्टमाइजेशन डिफिकल्टीज, जो कि हमें Real Cricket Swipe के अंदर देखने को मिलता है। तो इस फीचर का मतलब यह होता है कि आप Real Cricket Swipe के अंदर अपना जो डिफिकल्टी लेवल है ना, उसको भाई अपने अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकते हो। अब चाहे वो फील्डिंग एक्यूरेसी हो, बॉलर का स्पीड हो, या फिर कुछ भी हो, उसको अपने अकॉर्डिंगली भाई एडजस्ट कर सकते हो, कस्टमाइज कर सकते हो। मतलब कि एआई का जो बिहेवियर है वो आप अपने अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर पाओगे। तो ये जो फीचर है वो काफी बढ़िया फीचर है और ये यूनिक फीचर है, मतलब कि दुनिया का सबसे पहला क्रिकेट गेम ही होगा Real Cricket Swipe जिसके अंदर ये फीचर हमें देखने को मिल रहा है। और ये जो फीचर है वो Real Cricket 24 के अंदर तक भी नहीं है यार। अब नेक्स्ट जो डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है वो है भाई ग्राफिक्स का। अब ग्राफिक्स के बारे में भी बात करें तो, तो तो वो भी कहीं ना कहीं हमें Real Cricket Swipe का ही थोड़ा बहुत बेटर नजर आता है। तो इस मैटर में भी हम इसको भी डिफरेंशिएटिंग फैक्टर बोल सकते हैं भाई। और यार बाकी सिर्फ यही नहीं, Real Cricket Swipe के अंदर आप कैमरा एंगल को भी स्विच कर सकते हो अपने अकॉर्डिंगली, या तो बैट्समैन के पीछे से या फिर बैट्समैन के आगे से। अ, क्या बोल दिया, मतलब कि <laughs> दोनों कैमरा एंगल आपको देखने को मिलता है, जबकि Real Cricket 24 के अंदर वैसा कुछ भी आपको देखने को नहीं मिलता है। तो ये भी एक डिफरेंसिंग फैक्टर है भाई। और बाकी हाँ यार, एक छोटा सा और एक डिफरेंस भी था मेरे को याद आया। तो Real Cricket Swipe के अंदर ना अगर आप ऐसे टैप टैप करते हो एक जगह पर, तो आपका जो बैटर है वो भाई क्रीज के आगे आकर के खड़ा हो जाता है। और ये जो फीचर है, मतलब कि ये जो भी है, तो वो Real Cricket 24 के अंदर भाई है नहीं। तो इस मैटर में भी मतलब कि थोड़ा सा डिफरेंस तो है इन दोनों के अंदर, इस मैटर में भी। और ये जो चीज़ है वो मेरे को नहीं पता था, इस कमेंट को देख करके ही मैं मतलब कि मेरे को पता चला। तो धन्यवाद इस भाई को मेरे। अब बाकी यार जितना मैंने खेला है मेरे को तो इतना सारे ही डिफरेंसेस नजर आए। अगर आपको कोई और भी डिफरेंसेस वगैरह नजर आए तो मेरे को कमेंट सेक्शन पर जरूर से बताना, मैं अगले वीडियो पर या फिर कम्युनिटी पोस्ट पर कहीं पर भी डाल दूंगा। और बाकी हाँ यार, एक मजेदार कॉमन फीचर भी है इन दोनों गेम्स के अंदर, आप गेस कर सकते हो क्या है। चलो पांच सेकंड देता हूं, गेस करके दिखाओ। पांच, चार, तीन, दो, एक। और वो भाई कॉमन फीचर ये है कि दोनों ही गेम्स के अंदर भाई आपको कैरियर मोड देखने को नहीं मिलता है।
अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी।
आपकी तरह मैं भी मायूस हूँ, लेकिन उम्मीद पर दुनिया कायम है। दिल दुखा है लेकिन टूटा तो नहीं है और उम्मीद का दामन छूटा तो नहीं है।
खैर दोस्तों I hope कि आपको आज का वीडियो काफी ज्यादा अच्छा लगा होगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके जाना। मिलते हैं अगले वाले बढ़िया वाले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखिए। Good bye.